नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana. स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल में हम लोग बात करते हैं कि कैसे homeopathy की दवाइयां हमें अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में मदद कर सकती है। आज हम लोग बात करेंगे स्मोकिंग, धूम्रपान के बारे में बात करेंगे और कौन सी homeopathy की दवाइयां हैं जो आपको मदद कर सकती है इसको छोड़ने में। और दोस्तों, जो स्मोकिंग है ये आपके फेफड़ों को बहुत नुकसान पहुंचा सकता है। तो क्या-क्या समस्या आपको हो सकती है अगर आप स्मोक करते हैं? तो ज़रूरी नहीं है कि आप खाली अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बल्कि आप अपने आसपास जो लोग हैं, जो पैसिव स्मोकर्स हैं, उन्हें भी आप नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो इसी बारे में हम लोग बात करेंगे कि कैसे फेफड़ों को ये नुकसान पहुंचाता है और homeopathy की दवाइयाँ। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आप अपडेटेड रहें। मैं जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करती हूं आप इसे मिस नहीं करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, स्मोकिंग या धूम्रपान, क्या इनके एक्शन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, धूम्रपान या स्मोकिंग, फेफड़ों को ये कैसे नुकसान पहुंचाता है और कौन सी दवाई है जो आपको मदद कर सकती है इसे छोड़ने में। तो दोस्तों, जब स्मोकिंग कोई करता है तो क्या होता है, स्मोकिंग करने के कारण से बहुत सारे कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस आपके बॉडी में जाता है, जैसे निकोटिन है, टार है, एसीटोन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। ये सब आपके फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है, फेफड़ों को ख़राब करता है। सबसे पहले तो एम्फाइसिमा क्या होता है, एयर सैक्स जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। फिर क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, आपको लगातार खांसी बनी रहती है, परसिस्टेंट कफ, स्मोकर्स कफ हम जिसे कहते हैं, ऐसा हो सकता है। COPD, chronic obstructive pulmonary disease, अगर आपको अस्थमा वगैरह है, अगर स्मोक करते हैं तो वो और भी आपका प्रॉब्लम बढ़ा सकता है। कार्सिनोमा या लंग कैंसर का भी ये कारण हो सकता है। दोस्तों, जो स्मोक करते हैं वो खुद तो अपना नुकसान करते ही हैं, उसके साथ अगर आपके आसपास लोग हैं, पैसिव स्मोकर्स हैं, अगर आप घर पे स्मोक करते हैं, घर पे बच्चे हैं, तो उनको भी अस्थमा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस ये सब होने की संभावना बढ़ जाती है या ज़्यादा हो जाती है।
स्मोकिंग से आपके लंग्स में डिस्ट्रक्शन होता है, आपका जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है वो भी इफ़ेक्ट होता है, आपका हार्ट इफ़ेक्ट होता है, आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो नैरो हो जाती हैं, उसके वजह से ब्लड सप्लाई रुक सकता है, हार्ट डिजीज़ हो सकता है, हार्ट अटैक हो सकता है। स्मोकिंग करने की वजह से जो ब्लड क्लॉटिंग है वो पूरे बॉडी में बढ़ सकती है, जिससे पल्मोनरी एम्बोलिज्म के चांसेस बढ़ जाते हैं। स्मोकिंग बीपी को बढ़ा सकता है तो बीपी बढ़ जाएगा और अगर क्लॉटिंग की टेंडेंसी बढ़ जाएगी तो दोनों चीज़ें मिलके स्ट्रोक की संभावना को भी बढ़ा सकता है। स्मोकिंग अगर आप करते हैं तो आपके बॉडी का जो गुड कोलेस्ट्रॉल है या एचडीएल है, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, वो कम हो जाता है और जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो बॉडी में बढ़ सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे और सिम्टम्स होते हैं। इनफर्टिलिटी का इश्यू हो सकता है, skin trouble, squamous cell carcinoma, ऐसी समस्या होना। अगर आपको डायबिटीज़ है तो डायबिटिक कॉम्प्लिकेशंस जल्दी हो सकते हैं, प्रॉब्लम ज़्यादा जल्दी आपको हो सकती है। इसके अलावा peripheral arterial disease, intermittent claudication, क्योंकि खून का सप्लाई रुकेगा, जहाँ जहाँ रुकेगा या ऑब्स्ट्रक्ट होगा तो आपको उससे संबंधित जो बीमारियां हैं वो हो सकती हैं। सो ओवरऑल स्मोकिंग पूरे बॉडी के लिए बहुत ही हार्मफुल है, तो इसीलिए स्मोकिंग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप स्मोक करते हैं और आप चाहते हैं कि आप स्मोक करना छोड़ें तो आपका अपना विलिंगनेस इस चीज़ का और homeopathy की दवाइयाँ आपको मदद कर सकती हैं। तो जानते हैं इन्हीं दवाओं के बारे में आज। हमारी सबसे पहली मेडिसिन है लोबेलिया। लोबेलिया इन्फ्लाटा एक दवा जो कि स्मोकिंग के वजह से जब आपको छाती में कंजेशन होता है, ऐसे सिम्टम्स में आपको डील करने में ये मदद करता है। स्मोकिंग के वजह से अगर रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स आपको हो रही हैं, एम्फाइसिमा की प्रॉब्लम, अस्थमा की प्रॉब्लम, डाइजेशन की प्रॉब्लम, वीक डाइजेशन आपका हो रहा है, तो इसमें लोबेलिया मेडिसिन मदद कर सकती है। लोबेलिया इन्फ्लाटा इसको मदर टिंचर के रूप में लेना है, जो आपको respiratory complain and digestive complain दोनों को ही डील करने में या दोनों के ही सिम्टम्स के साथ डील करने में आपको मदद कर सकता है। लोबेलिया में जब गहरी सांस लेते हैं तब प्रॉब्लम होती है, खाना ज़्यादा खा लिया तो सांस की प्रॉब्लम होती है, वहीं अगर थोड़ा रैपिडली चलते हैं तो थोड़ा सा बेटर लगता है। उम्र के साथ साथ एम्फाइसिमा की जो तकलीफ़ होती है या एयर सैक्स का जो डिस्ट्रक्शन होता है, इसमें भी लोबेलिया एक अच्छी मेडिसिन है।
दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है कैलेडियम। ये जो कैलेडियम दवा है ये आपको तब मदद करती है जब आपको ऐसा होता है कि अगर स्मोक नहीं करेंगे सुबह तो आपका बॉवल पास नहीं होगा, आप मोशंस पास नहीं कर सकते। तो ये जो एक बॉडी की एक टेंडेंसी बन गई है कि जब तक स्मोकिंग नहीं करेंगे तब तक मोशंस नहीं पास होगा, इस सिम्टम को डील करने के लिए कैलेडियम मेडिसिन बहुत ही बेहतरीन है और आपको ये मदद कर सकती है इस सिम्टम को डील करने में। सर में दर्द होता है, छाती में बलगम है जो कि निकल नहीं रहा है, ईजिली निकलता नहीं है म्यूकस, तो ऐसे तमाम कंडीशन में कैलेडियम आपको मदद करता है। कई बारी जब आप स्मोकिंग छोड़ देते हैं उसके बाद अगर आपका म्यूकस प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो ये एक अच्छा साइन है, इसका मतलब आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो थोड़ा सा रिपेयर हो रहा है या हील हो रहा है। तो कैलेडियम हमारी जो दवा है वो मदद करेगी अगर आपको स्मोकिंग के बिना आप मोशंस पास नहीं कर सकते, सुबह आप फ्रेश नहीं हो पाते हैं, तो ऐसे में कैलेडियम मेडिसिन आपको मदद कर सकती है। दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन नक्स वॉमिका। नक्स वॉमिका में हम देखते हैं कि पेशेंट को एक स्टिमुलेंट की डिज़ायर होती है, चाहे वो चाय हो, कॉफ़ी हो, स्मोकिंग हो, अल्कोहल हो, बिना स्टिमुलेंट का उनको काम करने में इंटरेस्ट वो नहीं आता है या काम कर नहीं पाते हैं। बहुत स्पाइसी खाना खाना पसंद होता है, इरिटेबिलिटी रहती है और इनको हमेशा बॉवल प्रॉब्लम रहती है, इनका पेट कभी भी साफ़ नहीं होता, दिन में चार बार पांच बार भी मोशंस के लिए जाते हैं बट स्टिल पेट साफ नहीं होता, हमेशा एक इनएफेक्चुअल डिज़ायर ऐसा हमेशा बना रहता है। पेट की समस्या होना, बदहज़मी, ऐसी कंप्लेन के लिए नक्स वॉमिका एक अच्छी मेडिसिन। नक्स वॉमिका को हम अल्कोहल छोड़ने के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी हमारी मेडिसिन। जनरली इसको हायर पोटेंसी में कुछ डोज इसका दिया जाता है जो आपको ये जो स्मोकिंग है या अल्कोहल की लत है इसको छोड़ने में मदद कर सकता है। दोस्तों अगली हमारी मेडिसिन है टेबेकम। टेबेकम एक हमारी दवा जो आपको स्मोकिंग के वजह से बॉडी में जो टॉक्सिन्स वगैरह आ जाते हैं इसको कुछ हद तक क्लियर करने में, साफ़ करने में मदद कर सकती है। टेबेकम में हम देखते हैं कि स्मोकिंग के साथ साथ अगर आपको आई रिलेटेड कोई कंप्लेन आ जाती है, आपको डिम विजन हो रहा है, ठीक से दिख नहीं रहा, विजन कमज़ोर हो गया है, सेंट्रली आपको दिख नहीं रहा है, विजुअल फील्ड डिफेक्ट आ रहा है, तो ऐसे कंडीशन के लिए भी हम टेबेकम मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। स्मोकिंग के वजह से जो बॉडी में टॉक्सिन्स आ रहे हैं इसको फ्लश आउट करने में ये दवा आपको मदद कर सकती है। दोस्तों टेबेकम को आप थर्टी पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है प्लेंटैगो। प्लेंटैगो को जनरली आप लोगों ने सुना है कि अगर टूथ रिलेटेड कंप्लेन होता है तब हम यूज़ करते हैं, बट प्लेंटैगो क्रॉनिक स्मोकर्स के लिए या जो बहुत टाइम से स्मोक कर रहे हैं उनको स्मोकिंग छोड़ने में भी प्लेंटैगो दवा मदद कर सकती है। स्मोकिंग करने की वजह से आपके माउथ से एक ऑफेंसिवनेस हो गया है, माउथ में से स्मेल आती है, ऑफेंसिव स्मेल आती है, आंखों में दर्द रहता है, नींद नहीं आती है, मूड स्विंग्स होते हैं, ऐसा लगता है कि स्मोक नहीं करा तो सो नहीं पा रहे हैं, नींद नहीं आ रही तो उठ के स्मोक कर लिया। तो ये जो एक विशियस साइकिल बन जाता है, इसको तोड़ने में भी प्लेंटागो दवा आपकी मदद कर सकती है। तो आंखों में दर्द है, बेचैनी है, नींद नहीं आती है, तो आप प्लेंटागो मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी कुछ बेहद बेहतरीन दवाइयाँ जो स्मोकिंग को छोड़ने में आपको मदद कर सकती है और स्मोकिंग आपके बॉडी के लिए, आपके अपने लिए, आपके परिवार के लिए बहुत ही नुकसानदायक है, तो इसको ज़रूर आप छोड़ें और स्मोकिंग नहीं करें। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया आपने इसको पसंद किया है। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। अगर आप चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट लेना, जाए मेरे वेबसाइट dr arpana dot com पे और वहाँ बड़े ही आसानी से आप अपना अपॉइंटमेंट खुद ही बुक कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो हमारे ऑफिस के WhatsApp नंबर पे WhatsApp के माध्यम से भी मैसेज भेज सकते हैं, वहाँ भी आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.